नमस्कार, मैं डॉक्टर Rakesh Kumar, राजकीय महाविद्यालय खेड़ी गुजरान के भूगोल विभाग में सहायक प्राध्यापक के पद पर कार्यरत हूँ। आज के इस लेक्चर में हम मुंडा जनजाति के सांस्कृतिक विरासत, सामाजिक संरचना व अर्थव्यवस्था के विभिन्न पहलुओं को विस्तार पूर्वक जानने और समझने का प्रयास करेंगे और साथ ही इनके द्वारा मानव तथा पर्यावरण के अनूठे अंतर संबंध को विस्तार पूर्वक समझने का प्रयास करेंगे। मुंडा जनजाति के अध्ययन करने से पहले आइए हम जनजातीय समाज के कुछ महत्वपूर्ण लक्षणों को जानने और समझने का प्रयास करते हैं। जनजातीय समाज की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है आइसोलेशन या दूसरे समाज से इनका अलग थलग होना। मानव बसाव की प्रक्रिया में जब बाहरी आक्रमणकारियों ने उपजाऊ भूमि व अनुकूल जलवायु वाले क्षेत्रों पर आक्रमण किया, तब वहाँ से वहाँ के मूल निवासियों को खदेड़ दिया और तब ये लोग जाकर सघन वनों में, दुर्गम पहाड़ी क्षेत्रों व पठारी क्षेत्रों में जाकर छुपकर रहने लगे। वहाँ पर उन्हें बाहरी लोगों से सुरक्षा प्राप्त हुई, जिसके कारण ये इसका इनका मूल स्थान बन गया। जनजातीय लोगों की दूसरी महत्वपूर्ण विशेषता है कि इनका प्रकृति के साथ या नेचर के साथ घनिष्ठ संबंध पाया जाता है। इन लोगों की अधिकांश ज़रूरतें, चाहे वो भोजन की ज़रूरतें हों या ईंधन के लिए लकड़ी प्राप्त करना हो, दवाइयों के लिए जड़ी बूटियाँ प्राप्त करना हो या लाख आदि की प्राप्ति हो या फिर घर के लिए लकड़ी निर्माण का कार्य हो, सभी कार्यों के लिए इनकी जो ज़रूरतें हैं, सभी ज़रूरतें वो नेचर से पूरी होती हैं, जंगलों से पूरी होती हैं। अतः इनका घनिष्ठता के साथ संबंध होता है नेचर के साथ, और नेचर के साथ इनका जो रिश्ता है वो बहुत गहन पाया जाता है। यही कारण है कि ये प्रकृति की पूजा करते हैं और प्रकृति के साथ तारतम्यता के साथ रहना पसंद करते हैं। जनजातीय समाजों की अगली महत्वपूर्ण विशेषता है कि आत्मनिर्भरता। ये लोग अपनी सभी ज़रूरतों के लिए स्वयं पर निर्भर रहते हैं, बाहरी समाज से इनका लेना देना बहुत कम होता है। समाज की मुख्य धारा से अलग होने के कारण इन आदिवासी समाजों में जातिवादी प्रथा नहीं पाई जाती है, जैसा कि मुख्य धारा में देखने को मिलता है। इन जनजातीय व आदिवासी समाजों में समृद्ध सांस्कृतिक विरासत, अनूठे रीति रिवाज व रूढ़िवादी परंपराएं तथा कुछ अंधविश्वास भी देखने को मिलते हैं। उपरोक्त सभी विशेषताएं जनजातीय समुदाय से संबंधित हैं, लेकिन ये सभी विशेषताएं इतनी ज़्यादा सुदृढ़ न रहकर अब धूमिल सी होती जा रही हैं।
बिरसा मुंडा मुंडा जनजाति समुदाय का ऐसा व्यक्तित्व जिसका नाम आते ही सभी आदर और श्रद्धा के साथ उसको नमन करते हैं। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारतीय स्वाधीनता संग्राम के महानायक रहे बिरसा मुंडा यहीं इसी जनजाति में जन्मे थे, जिन्होंने छोटा नागपुर के जनजातीय लोगों पर ब्रिटिश शासन के द्वारा हो रहे शोषण के विरुद्ध बुलंद आवाज़ उठाई और स्थानीय लोगों को संगठित कर विद्रोह भी किया। उनके इन्हीं प्रयासों के कारण यहाँ के लोग उन्हें भगवान का दर्जा देते हैं। मुंडा शब्द संस्कृत भाषा से उत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ है गांव का मुखिया या विशिष्ट व्यक्ति। मुंडा जनजातियों को कोल के नाम से भी पुकारा जाता है, लेकिन ये लोग खुद को कोल कहलवाना पसंद नहीं करते हैं। ये खुद को होरोको के नाम से पुकारना पसंद करते हैं, जिसका शाब्दिक अर्थ है मनुष्य। अनुसूचित जनजातियों के मामले में झारखंड भारत में छठा स्थान रखता है। विश्व बैंक की जो रिपोर्ट है उसके अनुसार झारखंड में 32 जनजातीय समूह पाए जाते हैं, जिनमें संथाल, मुंडा, उमराव, हो आदि प्रमुख हैं। अगर हम जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो भारत की कुल जनसंख्या का मात्र 8% जनसंख्या अनुसूचित जनजातीय है, जबकि झारखंड में कुल जनसंख्या का 28% भाग अनुसूचित जनजाति का है। इसका परिणाम यह है कि झारखंड में वन आच्छादित क्षेत्र 29% है, अर्थात कुल भौगोलिक क्षेत्र का 29% क्षेत्रफल वनों से ढका हुआ है, जबकि राष्ट्रीय स्तर पर मात्र 23% क्षेत्रफल पर ही वन आच्छादित देखने को मिलता है। जनजातीय समुदायों का संपूर्ण जीवन वनों व प्रकृति पर निर्भर करता है। यही कारण है कि जनजातीय व आदिवासी समूह वनों के समुचित विकास और उनके संरक्षण पर पर्याप्त ध्यान देते हैं। मुंडा जनजाति जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड में तीसरा स्थान रखती है। यह कुल जनजातीय जनसंख्या के लगभग 15% भाग का निर्माण करती है। मुंडा जनजातीय लोगों का निवास स्थान। ऑस्ट्रोलॉइड प्रजाति के मुंडा लोग पूर्वी एशिया से होते हुए छठवीं शताब्दी में भारतीय उपमहाद्वीप में आकर बसे। मुंडा जनजाति के लोग मुख्य रूप से झारखंड के छोटा नागपुर के पठार पर केंद्रित हैं, लेकिन इनका विस्तार इसके अतिरिक्त आसपास के राज्यों जैसे बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल व छत्तीसगढ़ में भी देखने को मिलता है।
इन छोटा नागपुर के पठारी क्षेत्रों में स्वर्ण रेखा व उसकी सहायक नदियों ने इस पठार को पूर्णतः अपर्दित व विच्छेदित कर दिया है और यहाँ पर गहरी घाटियाँ बना दी हैं, जिसके कारण यदा कदा छोटे छोटे मैदानी क्षेत्र देखने को मिलते हैं, जिन्हें दोसों के नाम से जाना जाता है। इन पठारी भाग की भौगोलिक परिस्थितियाँ इस प्रकार हैं। इसकी समुद्र तल से ऊंचाई लगभग 600 मीटर है। ग्रीष्म ऋतु में यहाँ का तापमान लगभग 40 से 45 डिग्री के बीच पाया जाता है और औसत वार्षिक वर्षा 150 से 200 सेंटीमीटर के बीच में पाई जाती है और वर्षा मुख्य रूप से वर्षा ऋतु में ही केंद्रित होती है। यहाँ की प्राकृतिक वनस्पति मानसूनी प्रकार की है। यहाँ सघन वन पाए जाते हैं, जिनमें मुख्य रूप से साल, सागवान, शीशम, पीपल, तेंदू, नीम, महुआ, कैल, बांस आदि के वृक्ष की बहुलता पाई जाती है। मुंडा जनजाति का आवास या गृह स्थान, इनकी बस्तियाँ झुंड में बसी हुई दिखाई देती हैं। इनके गांव में आठ से दस घर होते हैं। यहाँ के लोग अन्य जनजातियों के साथ मिलकर रहते हैं। अन्य जनजातियों में धांगड़, असरी, सजाहा, पाचा, लोहारा आदि जनजाति के लोग होते हैं। लोहारा जनजाति के लोग लोहे का सामान व औजार बनाने में महारत हासिल किए होते हैं। अन्य जनजाति के जो लोग हैं उनमें महिलाएं टोकरियां, चटाई आदि बनाने का कार्य करती हैं। ये सभी मिलकर एक दूसरे को अपना सामान आदान प्रदान करके अपनी आजीविका चलाते हैं। इनके घर मिट्टी के बने होते हैं, जो चारों ओर से चार दीवारी से घिरे होते हैं। सभी घर लगभग एक जैसे दिख पड़ते हैं। घर की छतों पर साल की लकड़ी का फ्रेम बना होता है, जिस पर खपरेल रखकर ये अपनी छत बनाते हैं। इन छतों का को थोड़ा अतिरिक्त निकाला जाता है, जो छज्जे का काम करते हैं, जो बरसात के महीने में दीवारों को गलने से भी बचाते हैं। घरों की बनावट प्रकृति के अनुरूप होती है, प्रकृति के साथ तालमेल बनाकर बनाई जाती है। ये घर गर्मियों में ठंडे रहते हैं और सर्दियों में ये गर्म रहते हैं। सामान्यतः इनके घरों में दो से तीन कमरे पाए जाते हैं। एक कमरे में अनाज रखने व पूर्वजों की आत्माओं के रहने का कमरा होता है, जिसमें घर व परिवार के लोग ही आ जा सकते हैं। दूसरा कमरा अनाज पीसने, उठने बैठने, खाना बनाने, पालतू पशुओं को रखने व सोने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अलग अलग कोनों का इस्तेमाल अलग अलग उपयोग के लिए किया जाता है।
मुंडा जनजाति के लोगों की शारीरिक संरचना। मुंडा जनजाति प्रोटो ऑस्ट्रोलाइड समूह से संबंधित है। मुंडा जनजाति वन जाति के कोलिड वर्ग से संबंधित होती है। इन लोगों का आकार या कद छोटा व मझला होता है। त्वचा का रंग काला, सिर लंबा, बाल घुंघराले होते हैं। इनकी नाक चौड़ी व चपटी होती है तथा होंठ मोटे होते हैं। इन लोगों में कान छेदन का एक संस्कार होता है जिसे तुकई लुतुर के नाम से जाना जाता है। मुंडा जनजाति की भाषा, language of Munda tribe. Munda जनजाति की भाषा मुंडारी है, जिसे मुंडा लोग होडोजगर के नाम से पुकारते हैं। मुंडारी भाषा पूर्व के देशों से संबंध रखती है, जैसे म्यांमार, वर्मा, थाईलैंड आदि। मुंडा जनजाति का भोजन, food habits of Munda tribe. Munda जनजाति के अधिकांश लोग शाकाहारी हैं और इनका मुख्य आहार भोजन चावल है। मक्के की रोटी भी ये स्वाद के साथ खाते हैं। कुछ लोग मुर्गी, मछली व अंडों का भी सेवन करते हैं। मुंडा जनजाति की वेशभूषा या costume of Munda tribe. Munda जनजाति के लोग पुरुष मुख्य रूप से लंगोट पहनते हैं, जिसे बटोई के नाम से जाना जाता है, जबकि महिलाएं एक कपड़ा लपेटती हैं जिसे परेया के नाम से जाना जाता है। लेकिन आधुनिक समाज के संपर्क में आने से इनका जो परंपरावादी परिधान है वो सिर्फ कुछ विशेष मौक़ों पर, विशेष त्योहारों पर ही देखने को मिलता है। अन्यथा ये अब साड़ी पहनना तथा पुरुष लोग पैंट शर्ट आदि पहनना शुरू कर दिए हैं। पुरुष विशेष रूप से अपनी कमर पर करधानी पहनते हैं तथा सिर पर पगड़ी बांधते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पिक्चर में दिखाया गया है। स्त्रियाँ गुदाई करवाने अर्थात टैटू बनवाने का बहुत शौक़ रखती हैं। ये अपने हाथों, पाँव तथा माथे पर टैटू बनवाती हैं।
मुंडा जनजाति के लोग जूते पहनना पसंद नहीं करते हैं। ये लोग अपने घरेलू काम व खेतों या कृषि से संबंधित कार्यों को नंगे पांव ही करना पसंद करते हैं। मुंडा जनजाति की पारिवारिक संरचना, family structure of Munda tribe. Munda जनजाति में एकल व संयुक्त दोनों प्रकार के परिवारों का चलन है। यहाँ एकल फैमिली यानी एक परिवार वाली फैमिली भी पाई जाती हैं और ऐसे भी परिवार पाए जाते हैं जो मिलजुल कर संयुक्त रूप से रहते हैं। मुंडा जनजाति के लोग गोत्र या जिसे ये लोग किली भी कहते हैं, इसके नाम से जाने जाते हैं। मुंडा जनजाति में 300 से अधिक गोत्र या किली पाए जाते हैं, जिनके नाम ये वृक्षों, नदियों, पक्षियों, फूलों आदि के नाम पर रखते हैं। पैंगरा अर्थात घोड़ा, हंसा अर्थात हंस, अम्बा एक प्रकार का फूल, पारती घड़ियाल, जैगरुक एक प्रकार का विशेष फूल आदि कीली के ही उदाहरण हैं, जिनके नाम उन्होंने पशु, पक्षी, वृक्षों, फूल आदि के नाम पर रखे हैं। मुंडा जनजाति का समाज पुरुष प्रधान है, अर्थात पैट्रियार्कल सिस्टम यहाँ पर पाया जाता है, जिसमें गोत्र पितृवंशीय होता है। कन्या का जो वंश होता है वो शादी से पहले पिता का वंश गोत्र माना जाता है और शादी के बाद उसका गोत्र पति के गोत्र में परिवर्तित हो जाता है। मुंडा जनजाति में सभी घरेलू कार्यों की जिम्मेदारी महिलाओं की होती है, जैसे पशुओं को चरने के लिए छोड़ना, घर के आंगन व मकान की लिपाई करना, नल व कुओं से पानी लाना, जो करीब भी हो सकते हैं और दूर भी हो सकते हैं। कई बार नल या कुएं न होने के कारण ये लोग बहुत दूर से तालाबों या नदियों से पानी लेकर आते हैं। खेती आदि के कार्यों में भी महिलाएं भरपूर हाथ बटाती हैं, जैसे अनाज को कूटना, अनाज की छटाई करना, पौधों को रोपना, फसलों की कटाई करवाना आदि। मुंडा जनजाति के धार्मिक रीति रिवाज या religion and rituals of Munda tribe. Sarna जो वास्तव में पेड़ों का एक झुंड है, जिसे पूजा स्थल भी कह सकते हैं, और यही मुंडा जनजाति के लोगों का एकमात्र मंदिर भी है।
इन्हीं स्थलों पर मुंडा जनजाति के लोग सभी धार्मिक क्रियाकलाप करते हैं। हिंदुओं की भांति मुंडा जनजाति के लोग भी अनेकों देवी देवताओं की पूजा करते हैं। इनका मानना है कि देवी देवताओं की पूजा आवश्यक है क्योंकि वही इनकी प्रकृति, इनके पर्यावरण की रक्षा करते हैं और इनके कर्मों का लेखा जोखा रखते हैं, बुरी आपदाओं से इनको बचाते हैं। इसीलिए ये श्रद्धापूर्वक अपने देवी देवताओं की पूजा करते हैं। इसके लिए वे समय समय पर मेले लगाते हैं। मेले, त्योहार व विवाह आदि के उत्सवों को श्रद्धापूर्वक संपन्न करते हैं और सार्वजनिक रूप से नाच गाकर इनको पूरा किया जाता है। इनके सबसे प्रमुख देवता सिंह बोंगा हैं, जो सूर्य का प्रतिरूप माने जाते हैं। हातुबंगा ग्राम देवता को कहा जाता है। ओडाबंगा कुल देवता को कहा जाता है। इसी प्रकार पाहन जो गांव का सबसे धार्मिक प्रधान व्यक्ति होता है उसको कहा जाता है। मुंडा जनजाति का सबसे प्रमुख त्योहारों में से एक है सरहुल। सरहुल एक ऐसा त्यौहार है जो फूलों का त्यौहार कहा जाता है, जिसे बा पर्व के नाम से भी जानते हैं। इस त्यौहार के मौके पर गांव के सभी स्त्री पुरुष बच्चे एक साथ अखड़ा में एकत्रित होकर, अखड़ा अर्थात गांव के बीचों बीच की एक सार्वजनिक भूमि जो एक चौड़ा मैदान होता है, इसमें सभी लोग एकत्रित होकर धूमधाम से सार्वजनिक रूप से नृत्य करते हैं और ढोल, नगाड़े, तुमड़ी आदि को बजाते हुए अपने पारंपरिक नृत्यों के द्वारा इस त्यौहार को मनाते हैं। सरहुल के अतिरिक्त बतौली, अनोबा आदि प्रमुख त्यौहार हैं। इनके अलावा रोवापुना पर्व जो कि धान की रोपाई के वक्त मनाया जाता है। इसी प्रकार जोमोनवा पर्व जो फसल की कटाई के बाद जब अनाज घर पर आता है तब मनाया जाता है। तो ये कुछ प्रमुख त्यौहार हैं जो मुंडा जनजाति के लोगों में प्रमुख रूप से मनाए जाते हैं। इनके अतिरिक्त भी अन्य कई त्यौहार हैं जो मुंडा जनजाति के लोग श्रद्धापूर्वक और सार्वजनिक रूप से मिलजुल कर मनाते हैं। मुंडा जनजाति के लोग मृत लोगों को ज़मीन में दफनाते हैं और इनकी पूजा भी करते हैं। हटगिरी एक ऐसा चट्टानी चिन्ह है जो समाधि स्थल पर रखा जाता है, अर्थात हटगिरी एक बड़ा बड़ा शिलाखंड है जो पूर्वजों की समाधि पर गाड़ा जाता है और प्रतिवर्ष इनकी पूजा की जाती है। लोग वहाँ पर जाते हैं, फूल आदि चढ़ाकर उनकी पूजा अर्चना करते हैं। इनका मानना है कि ये पूर्वज जो हैं, इनकी आत्माएं हमारे साथ रहती हैं और वो हमारा शुभ कार्य के लिए, हमारे शुभ चिंतन के लिए हमारा सहयोग करती हैं, हमें बुरे कार्यों से बचाती हैं और बुराई से हमें दूर रखती हैं। इसीलिए ये इनका पूजन करते हैं और इनकी आराधना करते हैं। मुंडा जनजाति की लोकतांत्रिक व्यवस्था या democratic system of Munda tribe. Munda जनजाति के लोगों में ग्राम पंचायत के तर्ज पर ही एक प्राचीन लोकतांत्रिक व्यवस्था मौजूद है, जिसे ये लोग मानकी मुंडा के नाम से जानते हैं। मानकी मुंडा का जो निर्माण होता है वो 10-12 गांव मिलकर एक मान मानकी मुंडा का निर्माण करते हैं या गठन करते हैं। इस मानकी मुंडा का जो प्रधान होता है या अध्यक्ष होता है उसे मुंडा राजा कहा जाता है। इसके अतिरिक्त मानकी मुंडा में अनेकों पद होते हैं जो भिन्न भिन्न अधिकारों को लिए हुए होते हैं। मानकी मुंडा एक विधायिका के रूप में अर्थात कानूनों व नियमों का गठन करने वाली संस्था के रूप में तथा कार्यपालिका के रूप में अर्थात उन नियमों व कानूनों को कार्यान्वित करने वाली संस्था के रूप में तथा एक न्यायपालिका के रूप में भी कार्य करती है। इसके अतिरिक्त मानकी मुंडा मुंडा जनजाति समुदाय के सामाजिक संरचना व सांस्कृतिक रीति रिवाजों, परंपराओं व विरासत के संरक्षण के हेतु भी कार्य करती है और अपनी जिम्मेदारियों को निर्वाह करती है। इसके अतिरिक्त गांव के छोटे मोटे घरेलू झगड़े, किसी के खेत में दूसरे के मवेशी का घुसना, आपसी लेन देन के मामले आदि छोटे मोटे जो झगड़े होते हैं, मानकी मुंडा इन सभी को आपसी सहमति से सुलझाती है। मानकी मुंडा एक शक्तिशाली संगठन है या संस्था है जिसके सभी फैसले इनके सभी लोगों को मान्य होते हैं। गांव के मुखिया को मुंडा कहा जाता है और प्रत्येक गांव में तीन स्थल या साइट्स होते हैं जो मुख्य होते हैं, जैसे नंबर एक सरना। यह एक पूजा स्थल होता है जो वास्तव में वृक्षों का एक समूह होता है।
जिनकी मुंडा जनजाति के लोग पूजा करते हैं, आराधना आराधना करते हैं और यही मुंडा प्रजातियों का एकमात्र मंदिर भी है। ये सरना के नाम से जाना जाता है। अखड़ा मुंडा जनजाति का दूसरा महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्थल है, जो गांव के बीचों बीच खुला मैदानी क्षेत्र होता है। यहाँ पंचायत या मानकी मुंडा की सभी बैठकें होती हैं। मुंडा जनजाति के सभी छोटे बड़े उत्सव, त्योहार आदि यहीं पर संपन्न होते हैं। त्योहारों और विशेष अवसरों पर ये अखड़ा एक रंगमंच में बदल जाता है। यहाँ गांव के सभी स्त्री पुरुष बच्चे एकत्रित होते हैं। अपने पारंपरिक परिधानों को पहनकर ढोल, नगाड़े, तुरई आदि वाद्य यंत्रों को बजाते हुए नृत्य करते हैं। नृत्यों में ये अपने गौरवशाली इतिहास का गुणगान करते हैं और ब्रिटिश शासन के दौरान जो विद्रोह किया गया था मुंडा जनजाति के द्वारा बिरसा मुंडा की अगुवाई में, उनकी विजय गाथा का गायन व मंचन करते हैं। ससन यह मुंडा जनजाति का एक महत्वपूर्ण स्थल है जो वास्तव में समाधि स्थल होता है। यहाँ मुंडा जनजाति के लोग मृत्यु के उपरांत लोगों को दफनाते हैं और विशेष दिनों व त्योहारों पर ये लोग यहाँ पर आकर अपने पूर्वजों की पूजा अर्चना करते हैं, इन्हें फूल इत्यादि अर्पित करते हैं। समाधि स्थलों पर पूर्वजों की स्मृति में या याद में एक शिलाखंड रखा जाता है जिसे हटगिरी के नाम से जाना जाता है। मुंडा जनजाति की वैवाहिक व्यवस्था, marital status of Munda tribe. विवाह को मुंडा जनजाति में अरंडी कहा जाता है। मुंडा जनजाति में सामान्यतः एक विवाह का प्रचलन है, लेकिन प्रभावशाली व्यक्ति एक से अधिक विवाह भी कर सकते हैं। विवाह में दहेज का प्रचलन नहीं होता है, लेकिन मुंडा जनजाति में विवाह के समय गोनोग टका यानी वधु मूल्य देना होता है, जो सामान्यतः पाँच से लेके बीस रुपये के बीच में होता है। मुंडा जनजाति में विवाह हिंदू रीति रिवाजों से होते हैं। इनमें एक ही गोत्र या किली के लड़के लड़कियां आपस में विवाह नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एक ही गोत्र या किली के लड़के लड़कियां आपस में भाई बहन माने जाते हैं। अर्थात मुंडा जनजाति में समगोत्रीय विवाह वर्जित हैं। विवाह सामान्यतः परिवार की सहमति से होते हैं, जिसमें माता पिता और विवाह करने वाले लड़का लड़की सभी राज़ी हों तभी विवाह किया जाता है। मुंडा जनजाति के लोगों में विधवा विवाह का प्रचलन है और तलाक देने पर गोनोग टका या कुंडू गोनोग लौटाना पड़ता है।
मुंडा जनजाति की अर्थव्यवस्था, Economy of Munda Tribe. पर्याप्त वर्षा व उपजाऊ भूमि के परिणाम स्वरूप एक घुमंतु जनजाति काफ़ी हद तक स्थायी कृषि कर पाने में सफल रही है। खेती योग्य ज़मीन को मुंडा जनजाति के लोग दो भागों में बांटते हैं। पहला है दोन। दोन एक निचला भाग है जहां पानी आसानी से पहुंच जाता है और यह उपजाऊ भूमि का क्षेत्र है जहां पर किसी भी प्रकार की फसल उगाई जा सकती है। दूसरा भाग है टांड, जो अपेक्षाकृत ऊंची ज़मीन होती है जहां सिंचाई का पानी आसानी से नहीं पहुंच पाता है और यहाँ सभी प्रकार की फसलें भी नहीं हो पाती हैं। मुंडा जनजाति के लोग सामान्यतः पारंपरिक कृषि औजारों का इस्तेमाल करते हैं। ये मुख्यतः खेतों को जोतने के लिए एक जोड़ी बैल या फिर एक जोड़ी भैंस का इस्तेमाल करते हैं और खेतों को हलों के माध्यम से जोतते हैं। मुंडा जनजाति के लोग खेतों में आधुनिक रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग नहीं करते हैं। किसी भी प्रकार की आधुनिक मशीनों का प्रयोग इन क्षेत्रों में देखने को नहीं मिलता है। मुंडा जनजातीय क्षेत्रों की मुख्य फसलें हैं धान, मक्का, गन्ना, तंबाकू, दालें, प्याज, आलू व कुछ सब्जियां। अधिकांश क्षेत्रों में मुंडा जनजाति मात्र एक ही फसल उगा पाती है एक वर्ष में, जिसका कारण है यहाँ पर सिंचाई की पर्याप्त सुविधा न होना। वर्षा ऋतु में वर्षा होती है और अन्य महीनों में वर्षा की मात्रा कम होती है या नगण्य होती है, नहीं होती है, जिसके कारण सिंचाई का अभाव इन क्षेत्रों में पाया जाता है, जिसका परिणाम ये होता है कि पूरे वर्ष में ये लोग एक ही फसल उगा पाते हैं। मुंडा जनजाति के लोग कुछ पशुओं को भी पालते हैं, जैसे गाय, भैंस, मुर्गी, बकरी आदि। नदी तालाबों में ये लोग मछली पकड़ने का काम भी करते हैं। मछली पकड़ने का जो काम है वो इस प्रकार से किया जाता है कि मछलियों का पर्याप्त मात्रा में संरक्षण भी हो सके और उनको उपयोग भी किया जा सके। ये लोग तालाबों को दो या तीन भागों में बांट लेते हैं और एक समय पर एक ही भाग से या एक ही हिस्से से मछलियों को पकड़ते हैं और बाकी हिस्सों को अगले वर्ष के लिए मछली पकड़ने के लिए छोड़ देते हैं। इस प्रकार कुछ नियमों के साथ ये लोग जो हैं अपने संसाधनों का उपयोग करते हैं। निर्धन व भूमिहीन लोग जो होते हैं वो वनों से वनोत्पाद एकत्रित करते हैं, जैसे कंदमूल, लाख, तेंदू के पत्ते, फल फूल व अन्य खाद्य सामग्री और जलावन की लकड़ियों का संग्रहण भी वनों के द्वारा ही किया जाता है। इसके अतिरिक्त मुंडा जनजाति के लोग वनों से जड़ी बूटियाँ भी प्राप्त करते हैं और जड़ी बूटियों का प्रयोग न सिर्फ सर्दी, खांसी, जुकाम, नज़ला आदि छोटी बीमारियों का इलाज के लिए उनका उपयोग करते हैं, बल्कि सांप काटने का जहर उतारने के लिए, रेबीज़ जैसी भयंकर बीमारियों का इलाज भी ये लोग जड़ी बूटियों के द्वारा ही करते हैं। इस प्रकार इन लोगों की वनों पर निर्भरता बहुत अधिक होती है, चाहे वो जलावन की लकड़ी हो, फल फूल हो, जड़ी बूटियाँ हों, महुआ हो, लाख आदि हो, आदि सभी चीज़ें ये जंगलों से ही प्राप्त करते हैं और जंगलों पर ही इनके लिए निर्भर रहते हैं। सेंगरा मुंडा जनजाति की एक परंपरागत शिकार व्यवस्था है जिसे सेंगरा के नाम से जाना जाता है। सेंगरा वर्ष के कुछ विशेष अवसरों पर ही किया जाता है। शिकार ये लोग अपने पारंपरिक हथियारों से करते हैं। शिकार करने के कुछ विशेष नियम हैं जिन्हें कठोरता से पालन किया जाता है, जैसे एक वर्ष में वनों के एक ही भाग से शिकार किया जाता है, दूसरे वर्ष वनों के दूसरे भाग को पर शिकार के लिए को शिकार के लिए चुना जाता है। और यह भी ध्यान रखा जाता है कि यदि शिकार किया जाने वाला जानवर गर्भ धारण किए है तो उसका शिकार नहीं किया जाता है। ये और ऐसे ही कुछ और भी नियम हैं जो इन जनजातियों के द्वारा कठोरता से पालन किए जाते हैं। सरकारी कानूनी व्यवस्था व गैर सरकारी संस्थाओं के चलते अब मुंडा जनजाति में शिकार काफ़ी कम हो गया है। मुंडा जनजाति की अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है बाजार या हाट। ये हाट या बाजार 10 से 20 गांवों के बीच लगातार घूमते रहते हैं। सभी जनजाति के लोग इन बाजारों में अपने द्वारा उत्पादित वस्तुओं या वनों से एकत्रित की हुई महुआ, लाख, तेंदू के पत्ते आदियों को यहाँ लाते हैं और वस्तुओं का आदान प्रदान करते हैं। कुछ समय पहले तक इन बाज़ारों या हाटों में बार्टर व्यवस्था लागू थी, अर्थात एक व्यक्ति अपनी वस्तु को देकर दूसरे की वस्तु ले लिया करते थे, अर्थात वस्तुओं को आपस में अदल बदल कर अपनी ज़रूरतों को पूरा करते थे। लेकिन अब मुद्रा के चलन होने के कारण अब इन व्यवस्था इन बाज़ारों से या हाटों से बार्टर व्यवस्था लगभग समाप्त हो गई है। मुंडा जनजाति समाज में आधुनिक परिवर्तन, Modern changes in the society of Munda tribe.
पिछले कुछ दशकों में मुंडा जनजाति के लोग बाहरी दुनिया के लोगों के संपर्क में आए हैं, जिनसे इनकी जीवन शैली में भी आधुनिकता के लक्षण स्पष्टता से झलकते हुए दिखाई देते हैं, प्रतीत होते हैं। अब मुंडा जनजाति के अधिकांश लोग आजीविका की खोज में नगरों की ओर पलायन करने लगे हैं, प्रवास करने लगे हैं और नगरों में ये लोग मुख्यतः खदानों, कारखानों व अन्य व्यवसायों में श्रमिकों का काम करते हैं और आजीविका कमाते हैं। इनका पहनावा, वेशभूषा अब बटेई या परेया से बदलकर पैंट शर्ट व साड़ियों में बदल गई है। कुछ गांवों में सोलर स्ट्रीट लाइट लगना, टीवी का होना, गांव में शौचालय का बनना आदि सभी आधुनिकता के लक्षण हैं जो इन गांवों में स्पष्टता से देखे जा सकते हैं। बावजूद इन परिवर्तनों के अभी भी इन मुंडा जनजातीय समाज में साक्षरता का दर 50% से कम है। महिला साक्षरता मात्र 40% के आसपास है। आज भी इन समाज के लोगों में माध्यमिक शिक्षा पूरी कर लेना एक बड़ी बात है। स्थान स्नातक स्तर की बात करें या ग्रेजुएशन लेवल की बात करें तो मात्र 4% जनसंख्या ही ग्रेजुएट है और लगभग 65% लोग इन जनजाति समाज में आज भी कृषि कार्यों से जुड़े हुए हैं, कृषि कार्यों में लगे हुए हैं। जिस प्रकार यह मुंडा जनजातीय समाज हमारे आधुनिक समाजों से कुछ सीखने की कोशिश कर रहा है और आगे बढ़ रहा है, उसी प्रकार हमारे आधुनिक समाजों को भी मुंडा जनजाति व इन्हीं जैसे अन्य जनजातीय समुदायों से प्रकृति प्रेम, प्रकृति का सम्मान करना और उसका संरक्षण करना सीखना चाहिए। तभी हम मानव और पर्यावरण का जो संबंध है, अंतर संबंध है, इसको स्वस्थ बनाए रख सकते हैं और सतत विकास की संकल्पना पर बढ़ते हुए विकास कर सकते हैं। प्रस्तुत वीडियो लेक्चर पर आधारित यहाँ कुछ प्रश्न दिए जा रहे हैं जिनका अभ्यास विद्यार्थी कर सकते हैं। 10 बहुविकल्पीय प्रश्न या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इस प्रकार हैं। प्रश्न एक, निम्न में से भारत के किस राज्य में मुंडा जनजाति के लोगों का सबसे अधिक संकेंद्रण देखने को मिलता है? ऑप्शन है बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़।
प्रश्न संख्या दो, मुंडा जनजाति के लोगों की भाषा निम्न में से कौन सी है? ऑप्शन है A Mandari, B Mundari, C Mandawali, D Mandvi. प्रश्न तीन, मुंडा जनजाति में पुरुषों द्वारा पहने जाने वाले पारंपरिक वस्त्र को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है ए ससन, बी बटोई, सी परेया, डी लत्ता। प्रश्न चार, ससन निम्न में से क्या है? ऑप्शन है ए गांव के बीचों बीच चौड़ा मैदान, बी पूजा स्थल, सी घर का प्रकार, डी समाधि स्थल। प्रश्न पाँच, सरना निम्न में से क्या है? ऑप्शन है ए धर्म, बी पूजा स्थल, सी उपरोक्त दोनों या डी उपरोक्त में से कोई नहीं। प्रश्न छः, मुंडा जनजाति में शिकार एक परंपरागत क्रिया है, इसे ये लोग किस नाम से पुकारते हैं? ऑप्शन है ए सेंगर, बी मांगर, सी बांगर या डी डांगर। प्रश्न सात, मुंडा जनजाति में अरंडी शब्द का प्रयोग निम्न में से किसके लिए किया जाता है? ऑप्शन है विवाह के लिए, बी मैदान के लिए, सी खेतों के लिए या डी घर के लिए। प्रश्न आठ, मुंडा जनजाति के लोग बिरसा मुंडा को निम्न में से किसका दर्जा देते हैं? ऑप्शन है ए दोस्त का, बी सिपाही का, सी नेता का या डी भगवान का। प्रश्न नौ, होडो जगर निम्न में से क्या है? ऑप्शन है ए मुंडा जनजाति के लोगों का मंदिर, बी एक शिलाखंड या सी मुंडा जनजाति के लोगों की भाषा या डी मुंडा जनजाति का एक गोत्र। प्रश्न दस, मुंडा जनजाति का सबसे प्रमुख त्योहार निम्न में से कौन सा है? ऑप्शन है ए बतौली, बी अनोबा, सी रुवापुना या डी सरहुल।
इस लेक्चर पर आधारित यहाँ 10 लघु उत्तरीय प्रश्न दिए गए हैं, जिनका उत्तर 30 से 40 शब्दों में देना है। विद्यार्थी इनका अभ्यास कर सकते हैं। प्रश्न 1, मुंडा जनजाति की वैवाहिक व्यवस्था पर संक्षिप्त नोट लिखिए। प्रश्न 2, मुंडा जनजाति में मानकी मुंडा व्यवस्था पर संक्षिप्त लेख लिखिए। प्रश्न 3, मुंडा जनजाति में सरना का विशेष महत्व है, इसे समझाइए। प्रश्न 4, मुंडा जनजाति में महिलाओं के द्वारा किए जाने वाले कार्यों पर प्रकाश डालिए। प्रश्न 5, गोत्र या किली की व्याख्या कीजिए। प्रश्न 6, अखड़ा का उपयोग मुंडा जनजाति के लोग किन किन कार्यों के लिए करते हैं, समझाइए। प्रश्न 7, सरहुल पर टिप्पणी कीजिए। प्रश्न 8, मुंडा जनजाति के लोग वनों से किन किन वस्तुओं को प्राप्त करते हैं? मुंडा जनजाति के लोगों की खेती आधुनिक प्रकार की नहीं है, समझाइए। प्रश्न 10, मुंडा जनजाति के गृह या घरों की बनावट व उनकी संरचना पर प्रकाश डालिए। इस लेक्चर को ध्यानपूर्वक सुनने व देखने के लिए धन्यवाद।